Hello friend, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे Zostum O tablet के बारे में। दोस्तों जो Zostum O tablet है यह एक एंटीबायोटिक दवा है जो कि बहुत ही अच्छी दवा है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे पूरे डिटेल में Zostum O tablet के फायदे के बारे में, जैसे कि कौन कौन सी बीमारी में यूज कर सकते हैं, खाने के बाद क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, क्या कंपोजिशन डाला गया है, डोज कैसे लेना है, कितने रुपए का आएगा और कहां पर मिलेगा, पूरी जानकारी देने वाला हूं। आप वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों जो Zostum O tablet है इसको जुवेंटस नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है। बहुत ही अच्छी कंपनी है और एक स्ट्रिप जो आती है इसकी दस गोली रहता है उसमें, और इसकी जो प्राइस है फोर एट्टी रुपीज़ है। दस गोली का जो प्राइस है वो आपको चार सौ अस्सी रुपये पड़ेगा। मतलब एक जो टैबलेट है आपको करीब करीब पचास रुपये में पड़ेगा। अगर बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में तो इसमें एक ही मॉलिक्यूल डाला गया है, वो है सेफ्डिट्रॉन। दोस्तों जो सेफ्डिट्रॉन है यह एक एंटीबायोटिक है और सिफेलोस्पोरिन कैटेगरी का ये ड्रग है। दोस्तों अगर बात करें सेफ्डिट्रॉन के स्ट्रेंथ के बारे में तो ये आपको दो सौ एम जी, चार सौ एम जी और पचास एम जी ये तीन स्ट्रेंथ में आता है। जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है वो है दो सौ एम जी और पचास एम जी, पचास डी टी जो होता है वो भी बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है जो छोटे बच्चे होते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके यूज के बारे में। तो जो हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम है उससे जितनी भी बीमारियां होती हैं उन सबको ये दूर करता है। जैसे कि आपको ब्रोंकाइटिस हो गया है, यहाँ पे नली में सूजन आ जाता है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दर्द होता है, खांसी आती है और सूजन हो जाता है, बहुत ज़्यादा गंभीर मामला है तो उसमें इसका यूज किया जाता है। उसके अलावा निमोनिया, निमोनिया में भी बहुत ज़्यादा अच्छा इसका यूज किया जाता है, चाहे वो बच्चे हों या बड़े हों, या और भी हमारे फेफड़े से रिलेटेड, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां होती हैं उन सब में इसका यूज किया जाता है और काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। उसके साथ साथ दोस्तों ये हमारे अगर पेट में कोई इन्फेक्शन हो गया है बैक्टीरिया के द्वारा तो उसको में भी काम करता है। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गया है जिसमें पेशाब में जलन, पेशाब में रुक रुक आना, उन सब में भी बहुत ही अच्छा इसका यूज है। अगर बैक्टीरिया के द्वारा आपके हड्डियों में इन्फेक्शन हो गया है तो भी उसमें भी बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। उसके साथ साथ अगर आपको सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है जो कि सेक्स करने की वजह से होती है तो उसमें भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। तो हमारे शरीर में बैक्टीरिया से जितने भी इन्फेक्शन होते हैं उन सब में हम इसका यूज कर सकते हैं। उसके अलावा डॉक्टर अपने हिसाब से इसका यूज और भी बहुत सारी बीमारियों में करते हैं। दोस्तों अगर बात करें Zostum O tablet के डोज के बारे में तो इसका जो डोज है बच्चों के लिए पचास डी टी आता है, जो दिन में एक बार या दो बार देना रहता है, मोस्टली दो बार देना रहता है, सुबह शाम। तो इसको पच्चीस एम जी करके देते हैं। एक पचास एम जी का आता है तो उसको तोड़ के एक सुबह एक शाम को देते हैं।
और जो एडल्ट पेशेंट है उनको दो सौ एम जी से लेकर चार सौ एम जी तक देते हैं। अगर आ, उनका जो कंडीशन है नॉर्मल है, थोड़ा बहुत है तो दो सौ एम जी देंगे। अगर बहुत ज़्यादा सीवियर है तो चार सौ एम जी दिन में दो बार देंगे, सुबह और शाम खाना खाने के बाद। इसका जो ड्यूरेशन है दस से पंद्रह दिन, जैसी आपकी कंडीशन है वैसे चलाया जाता है और उतने में आराम मिल जाता है। दोस्तों अगर बात करें इससे साइड इफेक्ट के, तो बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं देखे गए हैं। थोड़ा बहुत साइड इफेक्ट देखे गए हैं जैसे नौसिया, वोमिटिंग, डायरिया, पेट में अनकंफर्टेबल, उसके अलावा कभी कभी थोड़ा सा आपको चक्कर आने लगता है। ये सब साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं इसके साइड इफेक्ट में। अगर बात करूँ इसकी सेफ्टी की, तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। हाई एंटीबायोटिक क्लास का ड्रग है, तो आपको इसको बिना भी डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना है। और इसको जब भी ले तो अपने डॉक्टर की सलाह से ले या उससे पूछ कर ही ले। अगर बात करें सेफ्टी की, तो जो प्रेग्नेंट महिला है नहीं लेना है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर जो है उनको भी नहीं लेना है। अगर आपको सीवियर बीमारी पहले से ही चल रही है जैसे किडनी, हार्ट, लीवर, तो भी आपको नहीं लेना है। और इस मेडिसिन जो एंटीबायोटिक, ये हायर एंटीबायोटिक मेडिसिन है, इसके साथ कोई और दूसरी एंटीबायोटिक नहीं लेना है। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी Zostum O tablet के बारे में। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में।